Let f be a function such that f of minus 1 equals to 3 and f dash of minus 1 is equal to 5 अब हमें एक function f दिया हुआ है जिसकी minus 1 पे value दिय हुए 3 और इसके derivative की यानि की f dash की minus 1 पे value दिय हुए 5 चलो आगे बढ़ते हैं फिर कहता है let g be the function gx ये बराबर है 1 by x के तो यहाँ पर एक नया function है g जिसकी value हमें दिय रखिये 1 by x तो अब पूछ रहा है let capital x be a function defined as capital fx भराबर fx multiplied by gx यानि की जिन दो functions की हम बात कर रहे हैं एक है f और एक है g इन दोनों को अगर हम multiply कर दें और एक नया function बनाएं जिसको हम capital f बोलते हैं तो हमें निकालना है f dash यानि की capital f dash of minus 1 तो मैं चाहूँगा एक पर तुम वीडियो पॉस करके इससे try करने की कोशिश करो अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक function के product की बात हो रही है और function के product की बात अगर हो रही है तो हम यहाँ पर differentiation का product tool लगा सकते हैं product tool के हिसाब से f dash x जो हमारा capital f है capital f dash x यह बराबर हो जाएगा अगर यह product है दो functions का जो है f x और g x तो इसकी value हो जाएगी f of x multiplied by g dash of x यहाँ मैं लेखता हूँ g dash of x plus f dash of x f dash of x multiplied by g of x अब देखते हैं इसमें से कितनी चीज़े हमें पता हैं और कितनी चीज़े हम निकाल सकते हैं यह निकालना है हमको minus 1 पे अगर मैं minus 1 की बात करूँ तो f dash minus 1 यह हो जाएगा x के जगा मैंने minus 1 डाल दिया यह हो जाएगा f of minus 1 multiplied by g dash of minus 1 plus f dash of minus 1 multiplied by g of minus 1 g of minus 1 अब अगर मैं f की बात करूँ तो मुझे f of minus 1 और f dash of minus 1 यह तो मुझे question में given है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि f of minus 1 की value है 3 और f dash minus 1 की value है 5 तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ यह जो मेरा f dash of minus 1 है capital f dash of minus 1 है यह बराबर हो जाएगा f of minus 1 की value है 3 और f dash of minus 1 की value है 5 यह दोनों multiply हो रहे हैं यह multiply हो रहा है g dash of minus 1 से और यह g of minus 1 से यहाँ पर एक plus का sign है अब देखते हैं g dash of minus 1 और g of minus 1 कैसे निकालेंगे उसके लिए हमें gx function जो है उसकी equation से बात करनी होगी gx बराबर है 1 by x के जिसको मैं लिख सकता हूँ x की power minus 1 के क्योंकि मुझे लग रहे हैं पर मैं power rule लगा पाऊंगा अब यहाँ पर अगर मैं minus 1 डालूं अगर input मेरा minus 1 होगा तो g of minus 1 कितना होगा अगर हम यहाँ minus 1 डालें तो g of minus 1 हो जाएगा 1 upon minus 1 1 upon minus 1 यानि कि minus 1 तो g of minus 1 यह तो मेरा आगया minus 1 अब बचता है g dash of minus 1 अगर यह value बे हमें मिल गई तो हमारा question solve हो जाएगा g dash के लिए मुझे इस gx को derivate करना पड़ेगा अगर मैं gx का differentiation निकालना चाहूँ तो मुझे निकालना है x की power minus 1 का differentiation x की power minus 1 का differentiation अगर मैं power rule लगाऊं तो यह हो जाएगा यह power मेरे नीचे आजएगी minus 1 मेरे नीचे आजएगा यह हो जाएगा minus 1 times x की power minus 1 में से मुझे एक power और घटानी है तो यह हो जाएगा minus 1 minus 1 यानि कि minus 2 मैं यह लिखता हूँ minus 2 तो यह हो गया मेरा g dash of x लेकिन यह मुझे निकालना है minus 1 पे तो अगर मैं g dash of minus 1 निकालू g dash of minus 1 निकालू तो यह हो जाएगा x की जगा मुझे minus 1 डालना है तो यह हो जाएगा minus 1 multiplied by minus 1 की power minus 2 minus 1 की power minus 2 थोड़ी से अगर जगा बनाऊं मैं यहाँ पर अब minus 1 की power minus 2 क्या होगी यह बराबर हो जाएगी minus 1 divided by minus 1 का square क्योंकि यह negative power है तो यह नीचे जाके positive हो जाएगी अब minus 1 का square होता है मेरा 1 तो यह चीज लिखी हुई है minus 1 upon 1 यानि कि minus 1 तो यहां से मुझे मुझे मिल गया मेरा g dash of minus 1 minus 1 के बराबर है तो यानि कि यह वाली value यह भी minus 1 है अब मेरे पस 4 values आ गई तो मैं f dash minus 1 निकाल सकता हूँ f dash minus 1 हो जाएगा 3 times minus 1 यानि कि minus 3 plus 5 times minus 1 यानि कि minus 5 यानि कि यह लिखा हुआ है minus 3 plus minus मतलब minus तो यह लिखा हुआ है minus 3 minus 5 यानि कि minus 8 तो यानि कि जो मेरा f dash x है यह minus 1 पे minus 8 के बराबर है यानि कि मेरे जो आंसर है यह हो जाएगा माइनस 8